दाथियों, हमारे हजारों वर्षों की जिवंतता, हमारे पराक्रम की निरंतरता यही भारत का इतिहास है। लेकिन हमें सद्यों से यह बताने की कोशिश की गई कि हम हमेशा लूटने, पिटने वाले, हारने वाले लोग रहे हैं। भारत का इतिहास सिर्फ गुलामे का इतिहास नहीं है। भारत का इतिहास योद्राओं का इतिहास है। विजय का इतिहास है। भारत का इतिहास अत्याचारियों के विरुत्त, अभूत्पुर्वर्शावरिय और पराक्रम दिखाने का इतिहास है। भारत का इतियास जय का है भारत का इतियास जंग का है भारत का इतियास त्याक का है तब का है भारत का इतियास वीरता का है बलिदान का है महान परंपरा का है लेकिन दुर्भाग्य से हमें आजाती के बाद भी बही इतियात पढ़ाया जाता रहा जो गुलामी के काल खड़ में साजी संर रचा गया था आजाती के बाद जरूरत थी हमें गुलाम बनाने वाले विदेशियों के एजेंडे को बदला जाए लेकिन ऐसा नहीं किया गया देश के हर कौने में माभारती के बीर माभारती के बीर बेटे बेटियों ने कैसे आतताईयों का मुकाबला किया अपना जीवन समर्पिच कर दिया इस इतिहास को जान बुच करके दबा दिया गया क्या लासित बार्फुकन का सोर्य माइने ने रखता क्या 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 देश के संस्कृति के लिए पहचान के लिए बुंगलों के खलाब युद्ध में लड़ने वाले असम के हजारों लोगों का बनिदान कोई माइने ने रखता हम सब जानते हैं कि अत्या चारों से भरे लंबे कालखन में अत्या अचारियों पर विजय की भी हजारों गाता है जय की गाता है त्याक के दाथा है तरपन की गाता है उन्हीं त्याहस के मुख्यधारा में जगह ना देकर पहले जो गलती हुई अब देश उससे सुधार रहा है कि यहां दिल्ली में हो रहा यह आयोजन कि इसी का प्रतिभीम्ब है और मैं है मनताजी और उनकी पूरी टीम को बढ़ाई देता हूं कि यह कारकम दिल्ली में किया कि वीर लासित बारफुकन की शार्य गाथा जादा से जादा लोगों तक पहुंचाने के लिए असम सरकार ने कुछी दिन पहले एक मुजियम बनेने का एलान किया है मुझे बताया गया है कि हमनताजी की सरकार ने असम के इतिहासिक नायोकों के सम्मान में एक मेमोरियल तयार करने की भी योजना बनाई है निच्च है ही ऐसे प्रयासों से हमारी युवां और आने वाली पीडियों को भारत की महान संस्क्रति को जादा गहराई से समझने का आउसर मिलेगा असम सरकार ने अपने वीजन से जन जन को जोड़ दे के लिए एक थिम सांग भी लौज किया है इसके बोल भी बहुत अध्बूत है ओहो मार अकाखोर ओहो मार अकाखोर भूटा तोरा तुम्ही पूरी भाखा तुम्ही यानि असम के अकास का दूरता ना तुम हो साहर शक्त की परिभाशा तुम हो वाकई वीर लासित बोर्फुकन का जिवन हमें देश के सामने उपस्तित कई वर्तमान चुराउतियों का डट कर सामना करने की प्रेणा देता है उनका जिवन हमें प्रेणा देता है कि हम व्यक्तिक अच्ष्वार्थों को नहीं देश हीत को सरवच्च प्रात्मिक्ता दे उनका जिवन हमें प्रेणा देता है कि हमारे लिए परिवारवार भाई भतेजा बाद नहीं बल्कि देश सबसे बड़ा होना चाहिए कहते हैं कि राश्ट रक्षा के लिए अपनी जिम्मेदारी न निभा पाने पर वीर लासित ने मुमाई को भी सजा दी थी कि उन्होंने कहा था दिहोग कोई मुमाई डांगोर न हो याने मुमाई देश से बड़ा नहीं होता यानि कह सकते हैं कि कोई भी व्यक्ति कोई भी रिष्टा देश से बड़ा नहीं होता आप कल्पना करिए जब वीर लासित की सेना ने यह सुना होगा कि उनका सेना पती देश को कितनी प्रात्विक्ता देता है तो उस छोटे से सैनिक का होसला कितना बढ़ गया होगा और साथियों यह होसला ही होता है जो जीत का आधार होता है मुझे खुशी है कि आज का नाया भारत राश्ट प्रथम नेशन फर्स के इसी आदस को लेकर आगे बढ़ रहा है